नमस्कार आप सभी को। आज हम लोग बात करते हैं एक ऐसे व्यक्तित्व की जिन्होंने पुस्तकालय वर्गीकरण के विकास में काफी महत्वपूर्ण योगदान दिया है। पुस्तकालय वर्गीकरण से संबंधित जो पद्धतियां विकसित हुई है उनके उनमें उनके सिद्धांतों का प्रमुख योगदान रहा है। और हम बात कर रहे हैं ई सी रिचर्डसन की। ये फोटो है ई सी रिचर्डसन, जिनका पूरा नाम है अर्नेस्ट कुशिंग रिचर्डसन, और ये ऐसे व्यक्तित्व है, इनका काफी महत्वपूर्ण योगदान है जहां तक पुस्तकालय वर्गीकरण की बात करें। अगर हम लोग बात करें ई सी रिचर्डसन की, ई सी रिचर्डसन की, तो इन्हें पहला वर्गाचार्य, इनको फर्स्ट पहला वर्गाचार्य, फर्स्ट क्लासिफिकेशनिस्ट माना जाता है। और क्लासिफिकेशनिस्ट किसे माना जाता है? वैसा व्यक्ति जिसने किसी ना किसी वर्गीकरण पद्धति का निर्माण किया हो। क्लासिफिकेशनिस्ट किसे माना जाता है? वैसा व्यक्ति जिसने जिसने किसी ना किसी वर्गीकरण पद्धति का निर्माण किया हो, वर्गीकरण पद्धति का निर्माण किया हो। वर्ग वर्गीकरण पद्धति का विकास, वर्गीकरण पद्धति का जिसने विकास किया हो उसे माना जाता है क्लासिफिकेशनिस्ट। तो हम लोग अगर बात करें डीडीसी का आविष्कार मेलविल डेवी, मेलविल डेवी ने डीडीसी का विकास किया, इसीलिए ये क्लासिफिकेशनिस्ट कहलाए। हम लोग बात करें एस आर रंगनाथन की, एस आर रंगनाथन ने सीसी वर्गीकरण कोलन क्लासिफिकेशन का निर्माण किया, इसीलिए ये क्लासिफिकेशनिस्ट कहलाए। इसके बाद हम लोग कोई भी और भी जेडी ब्राउन, बिब्लियोग्राफिक क्लासिफिकेशन। इस तरह से जिन जिन व्यक्ति ने किसी न किसी वर्गीकरण पद्धति का आविष्कार किया उन्हें क्लासिफिकेशनिस्ट माना जाता है। तो अब बात कर रहे हैं प्रथम क्लासिफिकेशनिस्ट ई सी रिचर्डसन की। तो इन्होंने कौन से वर्गीकरण पद्धति का आविष्कार किया या विकास किया? इसका आंसर है किसी के पास? बिल्कुल सिंपल है कि इन्होंने किसी भी वर्गीकरण पद्धति का विकास नहीं किया। इनके द्वारा ना डीडीसी बनाया गया ना सीसी बनाया गया। जैसे सी ए कटर है तो एक्सपेंसिव क्लासिफिकेशन बनाया गया, उसका दोनों जगह योगदान। तो जो भी वर्गीकरण पद्धति आप जानते हैं उनमें से किन्हीं का विकास करता ई सी रिचर्डसन महोदय नहीं है, फिर भी इनको क्यों क्लासिफिकेशनिस्ट माना जाता? यह एक अहम प्रश्न है। जब हम कह रहे हैं कि क्लासिफिकेशनिस्ट का अर्थ है कि जिस व्यक्ति ने किसी ना किसी वर्गीकरण पद्धति का विकास किया है और इसी रिचर्डसन ने किसी भी वर्गीकरण पद्धति का विकास नहीं किया है, तो फिर क्यों इन्हें माना जाना चाहिए कि क्लासिफिकेशनिस्ट है? भले ही इसी रिचर्डसन ने किसी वर्गीकरण पद्धति का विकास नहीं किया, लेकिन इनकी पुस्तक आई थी 1901 में, इनकी बुक जो आई थी 1901 में इनकी पुस्तक आई थी क्लासिफिकेशन थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिस। उस पुस्तक का नाम था classification theoretical and practice and practice. ये इनकी पुस्तक आई थी। कई महत्वपूर्ण सिद्धांतों को उन्होंने पुस्तक के माध्यम से प्रस्तुत किया और आगे आने वाले समस्त तरह वर्गीकरण पद्धति में उसका प्रयोग किया गया। तो भले ही इन्होंने किसी भी वर्गीकरण पद्धति का निर्माण नहीं किया, लेकिन आने वाले सभी वर्गीकरण पद्धतियों को एक राह दिखाया। जिस प्रकार कंप्यूटर की बात हो तो father of computer Charles Babbage को माना जाता है, जबकि चार्ल्स बेबेज का एनालिटिकल इंजन सफल भी नहीं हो सका था। उसने किसी भी वर्गीकरण पर जो किसी भी कंप्यूटर का आविष्कार नहीं किया, जो मुख्य रूप से एनिएक और यूनिवैक से शुरू होता है।
तो नहीं किया, लेकिन उन्होंने जो परिकल्पना, जो प्रोसेसिंग की अवधारणा जो कंप्यूटर के लिए दिया था, उसी का आगे जाके प्रयोग किया गया। ठीक उसी तरह से इसी रिचर्डसन को भी क्लासिफिकेशनिस्ट की श्रेणी में खड़ा किया जाता है और उन्होंने कई सिद्धांत दिए और वो पुस्तक 1901 में आई थी, क्लासिफिकेशन थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिस। यह जो है first first text book on classification माना जाता है, क्लासिफिकेशन माना जाता है, first text book on classification माना जाता है। और इन्होंने कई वर्गीकरण से संबंधित सिद्धांत दिए, जिसमें से सहायक सहायक अनुक्रम का सिद्धांत, जो सहायक क्रम का सिद्धांत, हेल्पफुल सीक्वेंस का सिद्धांत जो है, हेल्पफुल सीक्वेंस का सिद्धांत इसी रिचर्डसन द्वारा दिया गया। इसी रिचर्डसन के द्वारा यह सिद्धांत दिया गया कि वर्गीकरण सूक्ष्म से सूक्ष्म स्तर पर होने चाहिए। तो डेप्थ क्लासिफिकेशन जैसी चीजों को ही हम लोग हेल्पफुल सीक्वेंस सभी तरह के वर्गीकरण पद्धतियों में आगे की जितने भी आई उसमें भी हम लोग देखते हैं। हम लोग सूक्ष्म से सूक्ष्म स्तर डेप्थ क्लासिफिकेशन जैसे सिद्धांत को सीसी हो चाहे यूडी, हर जगह हम लोग पाते हैं। इसके बाद उन्होंने अंकन का प्रयोग आवश्यक बताया और जहां तक संभव हो उन्होंने मिक्स्ड नोटेशन, मिक्स्ड नोटेशन के प्रयोग पर जोर दिया, के प्रयोग पर जोर दिया। और इनके द्वारा नोटेशन के लिए बड़ा फेमस परिभाषा, notation is a short hand sign. Notation इसी रिचर्डसन का एक महत्वपूर्ण परिभाषा है नोटेशन के लिए। Notation is a short hand sign. एक बड़े से पुस्तक टाइटल को आप छोटे से अंकन के माध्यम से आप छोटे से छोटे स्वरूप में दर्शा सक जा सकते हैं। और एग्जाम में यह काफी महत्वपूर्ण एग्जाम के दृष्टिकोण से भी है। Notation is a short hand sign किसके द्वारा ये, तो अंकन के लिए जो notation is a short hand sign जो है यह इसी रिचर्डसन द्वारा कहा गया था। और इसके बाद इंडेक्स का भी प्रयोग होना चाहिए आवश्यक, इंडेक्स का प्रयोग आवश्यक रूप से वर्गीकरण पद्धतियों में किया जाना चाहिए। सारी कुछ सिद्धांतों का वर्णन इसी रिचर्डसन ने किया और हम लोग गौर से देखें तो सभी तरह के, प्राय सभी तरह के वर्गीकरण पद्धतियों में किसी ना किसी रूप से इन सिद्धांतों का समावेश किया गया। तो इसी वजह से इसी रिचर्डसन साहब को फर्स्ट क्लासिफिकेशनिस्ट माना जाता है और इसी रिचर्डसन साहब का एक महत्वपूर्ण योगदान है जहां तक पुस्तकालय वर्गीकरण की बात हो। पुस्तकालय वर्गीकरण के क्षेत्र में इसी रिचर्डसन साहब का कद काफी बड़ा है और उनकी पुस्तक क्लासिफिकेशन थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिस, जो कि फर्स्ट टेक्स्ट बुक मानी जाती क्लासिफिकेशन के ऊपर, यह उनके महत्वपूर्ण योगदानों में से एक है।